हाँ दोस्तों अभी अभी Jio की तरफ से खबर आई है कि Jio to Jio से अगर आप किसी को भी कॉल करते हो तो अब वो फ्री नहीं रहेगा। जब से Jio आया था, जब से Jio के प्लान में एक ऑफर था, अगर आप बेस प्लान में अगर खरीदते हो चार सौ रुपये का, तो उसके अंदर आपको चार सौ रुपये के अंदर रोज का एक जीबी डेटा मिलता था एटी फोर डेज के लिए, प्लस अनलिमिटेड फ्री कॉलिंग मिलती थी। किसी को भी कॉल करो, Jio से एयरटेल पे करो, वोडाफोन पे करो, आइडिया पे करो, किसी भी नंबर पे कॉल करो, आपको फ्री में कॉल करने को मिलता था। लेकिन अब वो Jio बंद कर रहा है, क्योंकि जो टेरिफ प्लान्स होते हैं iuc की तरफ से, जो कि जो अपना ट्राई है, जो सब संभालता है, ये सब जितने भी टेलीकॉम ऑपरेटर्स हैं उन सभी का जो हेड है वो एक चार्जेस अप्लाई करता है हर एक हर एक सर्विस प्रोवाइडर के ऊपर। चार्जेस क्या होते हैं, सपोज अगर आपका एक Jio का नंबर है और सामने वाले का आइडिया का नंबर है, अगर आप आपके फ़ोन से उसके फ़ोन पे फ़ोन कर रहे हो तो आपका जो ऑपरेटर होता है उसे Jio वाले को, आइडिया वाले को छः पैसा पर मिनट के हिसाब से देना पड़ता है। ये फिक्स है हर एक हर एक ऑपरेटर के लिए, चाहे आपके पास आइडिया का हो, वोडाफोन का हो, Jio का हो, कोई सा भी सिम होने दो, उन सभी के लिए फिक्स है कि एक मिनट का छः पैसा चार्ज लगेगा। कोई अगर आपके सिम से किसी और को फ़ोन करता है तो, भले आपसे एक रुपया लेते रहेंगे। अगर सपोज मैं बात करूँ आइडिया की बात करूँ, एयरटेल की बात करूँ, तो वो लोग आपसे एक मिनट का एक रुपया लेते हैं, बट इनको कितना पड़ता है, इनको सिर्फ छः पैसा पड़ता है देना सामने वाली कंपनी को। तो अब क्या होता था कि कैसे लोग क्या करते थे कि सपोज आपके पास आइडिया का नंबर है, एयरटेल का नंबर है, तो आपके जो भी Jio कस्टमर्स होते थे, जितने भी आपके दोस्त थे जिनके पास Jio की सिम होती थी, लोग उन्हें मिस कॉल मारते थे। मिस कॉल मार के उनकी तरफ से कॉल बैक आता था Jio वाले की तरफ से, क्योंकि उनके लिए फ्री था, उनके लिए अभी तक फ्री था, आज तक फ्री है, कल से फ्री नहीं होने वाला है। 10 अक्टूबर से कॉलिंग का पैसा भी लगेगा, फ्री में आप कॉल नहीं कर पाओगे अब Jio के थ्रू भी। मिनिमम आपको पे करना पड़ेगा छः पैसा आपको पर मिनट पे करना पड़ेगा। अब उसको बचने के लिए आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शन है, जैसे कि आप व्हाट्सएप कॉलिंग कर सकते हो, चाहे तो आप व्हाट्सएप कॉलिंग हो गया या इंटरनेट कॉलिंग हो गया, वो सब आप कर सकते हो। Jio to Jio free रहेगा, पर Jio से आप किसी और ऑपरेटर को कॉल करोगे आपको छः पैसा पर मिनट लगेगा। 10 अक्टूबर यानी कल वो अपना प्लान निकालेंगे, मिनिमम दस रुपये का आपको रिचार्ज कराना पड़ेगा। उसे वो लोग iuc टॉपअप बोल रहे हैं, जो इंटरकॉल चार्जेस सर्विस होती है जो भी होती है, उसका आपको एक टॉपअप कराना पड़ेगा। सपोज आपने दस रुपये का टॉपअप कराया, अब आप सपोज एक मिनट बात कर रहे हो तो उस दस रुपये में से छः पैसा कटेगा आपका, तो ही आप बात कर पाओगे। अगर अभी आपके पास सपोज आपने चार सौ रुपये का प्लान करवा के रखा है, फिर भी आपको कॉल करना है तो आप कॉल नहीं कर पाओगे, क्योंकि अब ये फ्री नहीं रहेगा, क्योंकि Jio को भी एज अ कंपनी घाटा हो रहा है। पर हाँ, Jio की एक चीज़ अच्छी है कि वो जितना लगता है उतना ही ले रहा है। बाकी आइडिया हो गया, एयरटेल हो गया, वोडाफोन हो गया, जितने भी अलग और टेलीकॉम ऑपरेटर्स है, वो आपसे एक मिनट एक रुपये का, एक मिनट का एक रुपया, डेढ़ रुपया लेते हैं पर मिनट का। पर अभी Jio वैसा नहीं लेगा। Jio को भी क्योंकि घाटा हो रहा है, Jio ने कहा कि जब से हमने स्टार्ट किया है तब से अभी तक उन लोगों ने सिक्सटीन हंड्रेड करोड़ रुपीस ऐसे दे दिया है अलग अलग ऑपरेटर्स को, क्योंकि बाकी जितने भी अगर आपके पास अगर नंबर है, अगर आप चार्जेबल हो तो आप क्या करते थे, Jio वाले को एक मिस कॉल मारते थे तो Jio वाला बंदा आपको सीधा कॉल करता था, तो आपके लिए फ्री हो जाता था। पर Jio को पैसा लग रहा था उस चीज़ का जो कि वो कस्टमर से नहीं ले रहा था। बट क्योंकि अभी तक जो ट्राई है, जो कि टेलीकॉम ऑपरेटर्स की हेड है, उसने अभी तक कुछ भी नहीं कहा है। उसने कहा था कि ये जनवरी में हम बंद कर देंगे इस सिस्टम को, लेकिन उसने बंद नहीं किया है। इसके लिए Jio को घाटा ना हो, आगे चल के वो लॉस में ना चला जाए, इसके लिए Jio ने ये स्टेप उठाया है कि कल से, यानी कि आज रात 12 बजे के बाद अगर आपको कॉल करना है तो आपको मिनिमम टॉपअप कराना पड़ेगा अगर आप रिचार्ज कराते हो तो। अभी ये क्लियर नहीं है कि जिन्होंने पहले रिचार्ज करा लिया उनका एक्सपायरी होने तक उनको फ्री है कि नहीं। अगर आपने शायद पहले रिचार्ज करा के रखा है तो जब तक आपका चल रहा है चलता रहेगा, जब नेक्स्ट रिचार्ज कराओगे तब टॉपअप कराना पड़ेगा, या तो हो सकता है कि आपको कल ही टॉपअप कराना पड़े। दस रुपये का मिनिमम टॉपअप आएगा, जिसमें आप जितने देर कॉल करोगे उस हिसाब से छः पैसा पर मिनट के ऊपर कटता रहेगा। तो फ्री कॉलिंग Jio ने बंद कर दी है। तो ये एक बड़ी खबर थी जो अपडेट आपको मिला है हमारे चैनल के थ्रू। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, क्योंकि अभी तक लोगों को लगता था कि फ्री है, अब फ्री नहीं है। अगर आपको अभी पैसा बचाना है तो अगर आपके सामने वाले के पास भी Jio का सिम है तो Jio to Jio free है, पर Jio टू किसी और ऑपरेटर को आप कॉल करोगे वो फ्री नहीं है। चाहे तो आप व्हाट्सएप कॉलिंग का यूज़ कर सकते हो, वो भी फ्री रहेगा, लेकिन अब जो फ्री वाला सिस्टम था वो Jio बंद कर रहा है, क्योंकि एज अ कंपनी Jio को भी घाटे में नहीं जाना है, वो भी कमाने को बैठी है, फोकट में सब चीज़ बांटने को बैठी नहीं है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नहीं इसी तरीके से और एक इंटरेस्टिंग वीडियो में। जब तक ये वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ। बस बाय बाय।